सबसे पहले दोस्तो आप मेरी यहाँ पर mobile की screen पर आप यहाँ पर देख लीजिए जो यहाँ पर लिखाओ मेरे पास में यहाँ पर आ चुका है जो इसकी यहाँ पर इस loan application में जो यहाँ पर processing fees लगने वाली है 3250 रुबे की यहाँ पर processing fees लगने वाली है और भी 585 रुबे की यहाँ पर आपके उपर GST लगने वाली है बात करें अगर दोस्तों हम यहाँ यहाँ पर इसकी टरणोर रखी वो दोस्तों मैं यहाँ पर suppose that के लिए मैंने यहाँ पर अभी की टाइम में यहाँ पर रख रख है और भी दोस्तों यहाँ पर जो इसकी EMI रहने वाली है 14,000 रुपे की यहाँ पर इसकी EMI रहने वाली है loan application बिलकुल एकदम सांदार होने वाली है एकदम दोस्तों यहाँ पर NBFC और RVR registered application होने वाली है एकदम दोस्तों यहाँ पर trusted loan application होने वाली है तो भी दोस्तों यहाँ पर कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है 100% दोस्तों यहाँ पर genuine loan application होने वाली है loan application के बारे में दोस्ते यहाँ पर step by step पुरी जानकारी आज किस वीडियो में आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ एक हजार रुपे से लेके दोस्तो आपको यहाँ पर एक लाग रुपे तर आपको यहाँ पर loan दिया जाता है वो भी सिर्फ दोस्तो आपको यहाँ पर आधार कार्ड और pen card के basis पर loan application के बारे में step by step जैसे आपको apply करना है पुरी जानकारी आज किस वीडियो में आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ इसके लिए सिफ दोस्तो आपको एक ही काम करना है वीडियो अच्छी लिए कि तो उसको एक like कर देना है चैनल पर नए हो तो दोस्तो यहाँ पर चैनल को subscribe कर देना है क्योंको भी यहाँ पर ऐसा content आपको मिलता रहता है without time waste के वीडियो को start करते हैं तो भई मैंने यहाँ पर first time में एप लिगी सकते हैं आप पर about section यहाँ पर open कर लिया है जैसकT कि यहाँ पर आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे यहाँ पर दोस्तो साब लिखावा है कि यहाँ पर आपको instant personal loan दिया जाता है वो भी दोस्तों यहाँ पर 1,00,00 रुपया तक instant के instant है वो भी सिर्फ आपको यहाँ पर आधार कार और पैनल कार के basis पर यहाँ पर दोस्तों 30 मिनिट के अंदर अंदर आपको यहाँ पर लिमिट मिल जाती है अगर भई आपको यहाँ पर लोन की अपरोड की जो आपको लिमिट होती है वो भई 30 मिनिट के अंदर अंदर आपको यहाँ पर लिमिट मिल जाती है और भई दोस्तों हम बात करें इसकि यहां पर आपके यहां पेंपर डोकिमेंट की तो यहां पर आपका PAN CARD लगने वाला है यहाँ पर 100% secure loan application होने वाली है 100% digital इसका process रहने वाला है तो भी मैंने यहाँ पर application को यहाँ पर open कर रखा है open यानि कि मैंने यहाँ पर old ladies को यहाँ पर download कर रखा है मैंने दोस्ते यहाँ पर इसका थोड़ा बोदा यहाँ पर process भी complete कर रखा है वो अभी आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ सब सब पहले आपको किया करना है कि भी application को आपको download करने न है, जैसी आप download कर लेते हो, आपको दुस्तों वहाँपर क्या करना होता है कि भी सब सब पहले आप जैसी application को open करोगे, महाँपर ये mobile number वहाँपर fill करने का आपके पास में option आजाएगा वहाँ पर दोस्तो आप मोबाइल नमबर वहाँ पर फिल कीजिए जो भी आपका आधार कार्ड में अटेच हो वो जैसे भी आप यहाँ पर मोबाइल नमबर फिल करते हो आपके पास में एक OTP सेंड की जाएगी OTP वहाँ पर verify करवाने के बाद में first step आपके पास में यहाँ पर as interface आ जाएगा जैसे कि मेरे पास में यहाँ पर आच चुका है यहाँ पर दोस्तो कापी सारी loan आपके सामने यहाँ पर so हो जाएगे आपको यहाँ पर क्या करना है यहाँ पर चाहिए यहाँ पर टो क्लिक करना है यहाँ यहाँ पर आपने और प्लाईं information मैंने यहाँ पर complete कर रखी है पर भई मैंने यहाँ पर लेट इसके यहाँ पर स्क्रीन सोट लियें जैसा कि यहाँ पर देख पारे होंगे यहाँ पर दोस्तों आपको employee type डालने पड़ेगी अगर भी आपके पास में salary slip है तो तो दोस्तों यहाँ पर 100% आपको यहाँ पर loan मिलने वाला है अगर भी आपके पास में salary slip नहीं है तो भी दोस्तों यहाँ पर आपको यह मैने यहाँ पर addres डाल दिया है यहाँ पर मैने city डाल दिया उसके बाद मैं यहाँ पर मेरे पास में यहाँ पर option 100 हो जाता है जैसे कि यहाँ पर 100 हो चुका है next पर जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके पास में यहाँ पर next step आपके पास में यहाँ पर ऐसा आ जाएगा यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको पहले बदा कि मैंने all ladies में यहाँ पर इसकी information complete कर रखी दी तो यहाँ पर pen card और आधार card की मज़से मेरे पास में यहाँ पर limit open होके आ चुकी है इस ओफर को दोस्तो आपको यहाँ पर accept करना पड़ेगा अभी आपको यहाँ पर limit नहीं मिली है यहाँ पर दोस्तो final decision होगा वह आपको यहाँ पर KYC complete होने के बाद में आपको यहाँ पर पता लग जाएगा आपको यहाँ पर पैंसर डेजार उपर तक limit मिल सकती है अगर आपको यहाँ पर document वगेरा सही रहते हैं तो सब कुछ complete होता है आपके पास में तो second step में उसके बाद में यहाँ पर third step में आपको यहाँ पर auto debit का आपकी पास में यहाँ पर option आ जाएगा यहाँ पर fourth step में आपको यहाँ पर e-signature आपको यहाँ पर complete करने है उसके बाद में यहाँ पर पांच वे step में आते हैं आपकी जो limit होगी आपकी जो यहाँ पर information होगी वो complete हो जाएगी जैसे कि यहाँ पर video KYC आपको यहाँ पर complete करवाने पड़ीगी पहले यहाँ पर आप यहाँ पर क्या करोंगे यहाँ पर start पर आपको यहाँ पर click कर देना है मेरे कैसे मैंने यहाँ पर already इसकी यहाँ पर कर रखी है तो भी मेरे पास में यहाँ पर मैंने यहाँ पर दो detail इसकी यहाँ पर complete कर दी जैसा कि यहाँ पर देख पा रहे होंगे इसके बाद में यहाँ पर auto debit का में पास में यहाँ पर option आ जाता है इस पर आपको यहाँ पर click करना है आपके पास में यहां तो net banking होनी चाहिए या फिर आपके पास में कोई debit card यहां पर आपके पास में यहां पर होना चाहिए यहां पर दोस्तों करने के बाद में आप यहां पर सब कुछ complete करने के जैसे कि मेरे case मैंने यहां पर पूरी detail इसकी यहां पर कम्प्लीट कर ली है यह सिगनिचर डन सब कुछ इंफ्रमिशन कम्प्लीट करने के बाद में आपके पास यहाँ पर ऐसा इंटरफेस आ जाता है जो आपको यहाँ पर लिमिट मिली है जो भी आपने यहाँ पर लिमिट मिली है जो आपके दो घंटे के अंदर अदर आपकी जो लिमिट है आपके बैंकटर में ट्रांसपर करने के लिए बिल्कुली यहाँ पर रेडि हो जाएगे आपके पास में एक sms दौरा आपके हवास में यहाँ पर बता भी दिया जाएगा आपके app के application में यहाँ पर रिमिट मिलने वाली है यहाँ पर दोस्तों सब कुछ देखने के बाद में आपको यहाँ पर दो से तीन गंटे आपको यहाँ पर वेट करना हो सकता है, यह ज़रा से कि मेरे पास में यहाँ पर दो गंटे का मेरे पास में यहाँ पर समय आ चुका है, भाई मैं अभी दोस्तों यहाँ पर इसका दो ग यहां पर मिलती है वो भी आपके सामने यहां पर आपके सामने यहां पर सोग करता रहता हूं यहां पर दोस्तों आपको इसका स्कीन सोट आपको मेरे टेलेग्राम ग्रूप पर मिल जाएगा जाके दोस्तों टेलेग्राम ग्रूप को आप जोइन कर लीजिए बात कर लेते हैं loan application के बारे में की नाम क्या होने वाला है loan baba personal application का यहाँ पर नाम होने वाला है play store पर दोस्तों आपको आसानी से मिल जाएगी application कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है RBI और NWIPS registered application है तो यहाँ पर 100% secure loan application यहाँ पर होने वाली है 10 लाग से प्लस दोस्तों इसकी यहाँ पर डाउनलोड होने वाले हैं एक बार दोस्तों loan application में आप ट्राइक कर सकते हो यहने दोस्तों application में यहाँ पर पूरी जानकारी आपको यहाँ पर बता दी है I hope यह जानकारी आपको बहुत अच्छे लिगी होगी वीडियो अच्छे लिगी तो लाइक कीजिए अगर भई अभी तक भी आपने इस चैनलोग सब्सक्राइब नहीं किया है तो भई जल्दी जाकर इस चैनलोग सब्सक्राइब जो कीजिए मिलते हैं ने शुम दके टेक क्यार बाई